जोहार, मैं आनंद कुमार और आप देख रहे हैं Jan-Man Ki Baat। दोस्तों, हिंदी पट्टी के तीन राज्यों मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में Congress की हार क्या हुई? I.N.D.I.A alliance में शामिल क्षेत्रीय दलों के नेताओं ने Congress से दूरी बनानी शुरू कर दी है और बंगाल के मुख्यमंत्री और तृणमूल Congress के अध्यक्ष Mamta Banerjee, बिहार के सीएम और जदयू नेता Nitish Kumar और समाजवादी पार्टी के मुखिया Akhilesh Yadav ने Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे की तरफ से बुलाई गई बैठक में शामिल होने से मना कर दिया है। इस लिस्ट में अब झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren का नाम भी जुड़ गया है। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने मंगलवार को गिरिडीह के न्यू सर्किट हाउस में पत्रकारों से बात करते हुए साफ तौर पर कह दिया कि वह 6 दिसंबर को Indian National Development Inclusive Alliance की बैठक में शामिल नहीं होंगे। हालांकि उन्होंने यह जरूर कहा कि उनकी ओर से कोई प्रतिनिधि बैठक में शामिल होने के लिए जा सकता है। देखिए Hemant Soren का ये वीडियो, फिर करेंगे आगे ये चर्चा कि आदिवासी सीटों पर जो तीन राज्यों में भाजपा को बढ़त मिली है, काफी अच्छी सीटें आई हैं, क्या उसका झारखंड पर कोई असर पड़ेगा? पहले ये वीडियो देख लेते हैं।
देखिए क्या असर पड़ेगा नहीं पड़ेगा वो तो आने वाला समय में पता चलेगा, लेकिन हम तो पहले भी कहे हैं जो जैसा मेहनत करेगा वैसा परिणाम आएंगे।
कल सर I.N.D.I.A गठबंधन की सर बैठक है, तो सर आप जा रहे हैं?
आ, हमारा तो इधर अभी व्यस्तता है, हमारी बात हुई थी खड़गे साहब से और आ, देखते हैं, हो सकता है कि कोई प्रतिनिधि जाए।
कोई विवाद है इसको लेके?
सर सर 24 के चुनाव को लेकर के कल पार्लियामेंट में
हाँ, अभी तक तो मुलाकात ही नहीं, बैठक ही नहीं, तो विवाद की बात कहाँ से होगी?
ठीक से रहो नहीं
सर 24 के चुनाव को लेकर के भाजपा ने कल पार्लियामेंट में नारा दिया है, अब की बार 400 पार, क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए, सबको देश में बोलने की स्वतंत्रता है। अब ऐसा तो होता नहीं है कि किसी का मुंह बंद किया जा सके। ये तो जनता निर्णय करती है और जनता जो निर्णय करती है वो पूरा दुनिया देखती है।
सर।
तीन राज्यों के रिजल्ट के बाद अब क्या झारखंड में संभावना दिख रहा है या उसको लेके
सीएम सर,
ऐसे ऐसी संभावनाएं पहले भी आई थी,
क्या आप समीक्षा कर रहे हैं?
ममता जी और नीतीश जी ने बैठक में जाने से मना कर दिया है, जो कल बैठक है।
पता नहीं।
हालांकि आज होने वाली यह बैठक अब नहीं होगी, स्थगित कर दी गई है। तो दोस्तों, ममता, नीतीश, अखिलेश और हेमंत को देखकर Congress के नेता यह जरूर सोच रहे होंगे कि हम थोड़े गरीब क्या हुए, थोड़े परेशान क्या हुए, पूरी दुनिया ने ही मुंह मोड़ लिया।
लोकसभा चुनाव में मुश्किल से चार महीने बचे हैं। इंडिया वालों का यही लक्षण रहा तो बंटाधार होना तय ही मान लीजिए। लेकिन Hemant Soren ने एक और बात कही, आपने वीडियो में देखा होगा, जब उनसे पूछा गया कि क्या तीन राज्यों के चुनाव नतीजों का झारखंड पर कोई असर पड़ेगा, तो मुख्यमंत्री ने कहा कि क्या असर पड़ेगा यह तो आने वाले समय में पता चलेगा, लेकिन जो जैसा मेहनत करेगा वैसा परिणाम आएगा। तो कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री Hemant Soren भी यह मान रहे हैं कि Congress ने इन तीन राज्यों में उतनी मेहनत नहीं की, इसलिए उसे मन मुताबिक रिजल्ट नहीं मिला। इसलिए Hemant Soren अपने तई पूरी मेहनत कर रहे हैं। चुनाव में अभी एक साल बाकी है, उसके पहले लोकसभा का चुनाव होना है, लेकिन Hemant Soren लगातार राज्य का दौरा कर रहे हैं। फिलहाल वह सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के तहत हर जिले का दौरा कर रहे हैं। सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का यह दूसरा साल है। इसके पहले इस साल वह खतियानी जोहार यात्रा भी निकाल चुके हैं। लेकिन भारतीय जनता पार्टी तीन राज्यों में मिली जीत से काफी उत्साहित है। मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ की आदिवासी सीटों पर मिली जबरदस्त कामयाबी से झारखंड भाजपा के नेताओं में भी वही प्रदर्शन दोहराने का उत्साह जगा है। भाजपा अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी भी पूरा दमखम लगा रहे हैं। हालांकि अध्यक्ष बनने के पांच महीने बीत गए हैं, आज तक वो अपनी टीम घोषित नहीं कर सके हैं। कहा जाता है कि उनकी टीम भाजपा मुख्यालय में जेपी नड्डा जी के पास पड़ी है, घोषित कब होगी पता नहीं। लेकिन अकेले ही बाबूलाल मरांडी Hemant Soren और उनकी सरकार पर हल्ला बोल रहे हैं। Hemant Soren और उनकी सरकार पर भ्रष्टाचार के आरोपों का पिटारा लेकर मरांडी भी जिले जिले घूम रहे हैं। संथाल परगना जो Jharkhand Mukti Morcha का गढ़ है, वहां मरांडी का ज्यादा जोर है और लोकसभा चुनाव के बाद पूरी बीजेपी का ध्यान झारखंड पर ही केंद्रित हो जाएगा, यह भी तय बात है। लेकिन क्या भाजपा का जो प्रदर्शन छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान के जनजातीय इलाकों में वहां की सीटों पर रहा है, वही प्रदर्शन वह झारखंड में क्या दोहरा सकेगी? 2019 के पहले भाजपा झारखंड में आदिवासी सीटों पर अच्छा प्रदर्शन करती आई थी, लेकिन रघुवर दास के मुख्यमंत्री रहते सीएनटी कानून में बदलाव की कोशिश, धर्मांतरण निषेध बिल और नौकरियों में जिलावार आरक्षण देने जैसे फैसलों ने आदिवासियों को नाराज कर दिया और भाजपा को एसटी के लिए सुरक्षित 28 में से सिर्फ दो सीटों पर जीत मिल पाई। तीन राज्यों के चुनाव में भाजपा ने मध्य प्रदेश में सैंतालीस एसटी सीटों में से 24 पर जीत हासिल की है। राजस्थान की 20 एसटी सीटों में 9 पर और छत्तीसगढ़ की उनतीस एसटी सीटों में उसे 16 सीटों पर जीत मिली है। लेकिन क्या भाजपा यही प्रदर्शन झारखंड में रिपीट कर पाएगी या नहीं कर पाएगी, इसको लेकर दोस्तों मेरे मन में कुछ सवाल हैं।
द्रौपदी मुर्मू को राष्ट्रपति बनाकर, भगवान बिरसा मुंडा के जन्म दिवस को जनजातीय गौरव दिवस घोषित करके और आदिवासियों के लिए कई स्कीमों की घोषणा करके भाजपा लंबे समय से आदिवासियों को यह संदेश देने की कोशिश कर रही है कि वही आदिवासियों की सच्ची हितैषी है, सच्ची हमदर्द है। इस साल अभी पिछले महीने जब छत्तीसगढ़ में चुनाव हो रहे थे, उसी समय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी झारखंड में थे। 15 नवंबर का दिन था, बिरसा मुंडा की जयंती थी और मोदी बिरसा की जन्मस्थली उलीहातू में थे। खूंटी में उन्होंने सभा की और आदिवासियों के लिए सत्ताईस हजार करोड़ की योजनाओं की घोषणा की। छत्तीसगढ़ में झारखंड से ज्यादा आदिवासी रहते हैं, तैंतीस फीसदी, झारखंड में सिर्फ छब्बीस फीसदी है। लेकिन वहां आदिवासी बनाम गैर आदिवासी उतना बड़ा मुद्दा नहीं है जितना झारखंड में है। झारखंड में कई स्तरों पर यह कॉन्फ्लिक्ट दिखाई देता है। यहाँ आदिवासी बनाम गैर आदिवासी की लड़ाई है, मूलवासी बनाम प्रवासी की लड़ाई है और आदिवासी बनाम सदानों की, कुर्मियों की एक अलग लड़ाई चल रही है। छत्तीसगढ़ में आदिवासियों के लिए नब्बे में से उनतीस सीटें रिजर्व हैं, झारखंड में इक्यासी में से अट्ठाईस। लेकिन झारखंड के आदिवासी इसे आदिवासी राज्य मानते हैं और इसलिए यहाँ आदिवासी मुख्यमंत्री बनाने की परंपरा रही है। रघुवर दास को मुख्यमंत्री बनाकर भाजपा ने इस परंपरा को तोड़ने की कोशिश जरूर की थी, लेकिन उसके बाद दो हज़ार उन्नीस में हुए विधानसभा चुनाव में भाजपा सत्ता से न सिर्फ बाहर हो गई, बल्कि आदिवासी सीटों पर तो जो उसकी दुर्गति हुई वो देखने लायक थी। छत्तीसगढ़ में आदिवासी मुख्यमंत्री की परंपरा नहीं रही है। वहां अब तक सिर्फ तीन ही मुख्यमंत्री हुए हैं। अजीत जोगी अकेले कथित आदिवासी मुख्यमंत्री थे। कथित इसलिए कह रहा हूं क्योंकि दो हज़ार उन्नीस में हाई पावर कमेटी ने माना था कि जोगी की जाति आदिवासी नहीं है, तो न तो तीन टर्म सीएम रहने वाले रमन सिंह आदिवासी थे जो भाजपा के थे, और न Congress के भूपेश बघेल आदिवासी थे। झारखंड में दोस्तों विधानसभा का अगला चुनाव बाबूलाल मरांडी बनाम Hemant Soren होगा। वर्तमान हालात को देखें तो आदिवासियों में जेएमएम और Hemant Soren की स्वीकार्यता, लोकप्रियता अभी भी बाबूलाल मरांडी और बीजेपी से ज्यादा है, इसमें कोई संदेह नहीं है। तो संघ और भाजपा के सामने एक बड़ी चुनौती होगी कि वे झारखंड में आदिवासी सीटों पर अच्छा प्रदर्शन करके दिखाएं और दो सीटों से ज्यादा से ज्यादा कितना आगे जा सकते हैं वो उसके लिए कोशिश करें, खासकर कोल्हान और दक्षिणी छोटा नागपुर में। दोस्तों एक सवाल यह भी है कि छत्तीसगढ़ के नतीजों के बाद झारखंड के बहुत से भाजपा के नेता या उनके समर्थक इस बात का श्रेय ले रहे हैं और दे रहे हैं कि उन्होंने छत्तीसगढ़ के आदिवासी इलाकों में कैंप किया या प्रचार किया, इसलिए भाजपा को उन सभी सीटों पर जीत हासिल हुई।
लेकिन ऐसे नेता ये बताने में असमर्थ हैं कि अगर वे छत्तीसगढ़ में आदिवासी वोटों को Congress से भाजपा की तरफ टर्न अप करा सकते हैं तो 2019 में झारखंड के चुनाव में वे क्या कर रहे थे, कहाँ थे और भाजपा को झारखंड में 28 में से सिर्फ दो एसटी रिजर्व सीटें ही क्यों मिल पाई थी। तो ये अपनी पीठ थपथपाने वाले, अपनी मियां मिट्ठू बनने वाले नेता अब क्या करतब दिखाएंगे 2024 के विधानसभा चुनाव में, ये भी एक देखने वाली बात होगी। छत्तीसगढ़ की जीत का श्रेय भाजपा के आला कमान को जाता है, वहां के संगठन को जाता है और संघ की रणनीति को जाता है। चंद दिन घूमकर अगर झारखंड के नेता शेख चिल्ली बन रहे हैं तो उन्हें 2024 में यही करके दिखाना होगा, नहीं तो बड़ी किरकिरी होगी। मैं याद रखूंगा और मैं फिर बताऊंगा कि आपने क्या कहा था तब। और अंत में दोस्तों, सबसे बड़ा सवाल है ईडी को लेकर। छत्तीसगढ़ में शराब घोटाले की जांच ईडी कर रहा है, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के करीबियों तक पहुंच गया था। झारखंड की शराब नीति भी छत्तीसगढ़ से जुड़ी रही है, वहां का बिवरेज कॉरपोरेशन सलाहकार था यहाँ का। झारखंड में ईडी नई और पुरानी दोनों तरह की शराब नीति की जांच कर रहा है। छत्तीसगढ़ में तो Congress की सरकार चली गई, भाजपा की सरकार बनेगी तो जाहिर है कि इन घोटालों की परतें खुलेंगी, राजनीतिक दुश्मनी निकाली जाएगी, जो चीजें अब तक छुपा कर रखी गई थी वे बाहर लाई जाएंगी। तो इन सब का असर झारखंड में चल रही ईडी की जांच पर भी पड़ेगा। लेकिन इतना तय है कि मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान में आदिवासी इलाकों में भाजपा को जैसी सफलता मिली है, झारखंड में उसे दोहरा पाना भाजपा के लिए इतना आसान नहीं होगा, यह उसके लिए बहुत बड़ी चुनौती साबित होने वाला है। दोस्तों, ये वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा, वीडियो को शेयर कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही लीजिएगा। अगले वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक धन्यवाद, नमस्कार।